Hello friends, welcome to my YouTube channel S W G study with Gurucools. और आज हम पढ़ने वाले हैं अबाउट डिस्प्लेसमेंट, जो कि है एक defense mechanism. तो आइए पढ़ते हैं अबाउट डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, what is displacement. इससे पहले फ्रेंड्स मैं आपको डिस्प्लेसमेंट के बारे में बताऊँ, चलिए एक छोटा सा एग्जाम्पल हम जान लेते हैं, और जो कि यूजुअली आपके मेरे साथ सबके साथ होता है कि होता क्या है कि कोई एक लड़की है अंकिता, उसके बॉस ने उसको ऑफिस में डांटा और जब वो घर आती है तो वही लड़की अंकिता अपने हस्बैंड पे शाउट करती है। तो बेसिकली वो क्या करती है, वो बेसिकली अपना जो गुस्सा है जो उसको यूजुअली बॉस की वजह से था, वो बॉस पे ना उतार के अपने हस्बैंड पे निकालती है। क्यों? क्योंकि उसको ये बहुत अनएक्सेप्टेबल लगता है कि वो अपने बॉस पे गुस्सा निकाल सकती है, क्योंकि अगर वो उस पर गुस्सा निकालेगी तो उसके कुछ रिपरकशंस हो सकते हैं, जैसे कि उसको जॉब से निकाला जा सकता है, प्रमोशंस नहीं मिलेंगे। बट क्योंकि जब वो घर पे आती है और हस्बैंड जो है उस उसको कुछ नहीं कहेगा, उसको ये एक्सेप्टेंस है कि वो ये चीज़ मान लेगा, ये एक्सेप्टेबल हो जाएगा, तो उस पर गुस्सा निकालती है। तो इसी को कहते हैं डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट मीन्स अपनी इस नेगेटिव इमोशंस को ट्रांसफ़र करना from one person to another thing, जो कि उससे अनरिलेटेड है एंड जो कि उसको हार्म भी लेस करेगा। तो जानते हैं what is displacement. तो डिस्प्लेसमेंट में फ्रूड ने साइकोलॉजी में बताया है, जिसको कि जर्मनी में बोलते हैं शिफ्ट और मूव करना। ये एक बहुत अनकॉन्शियस defense mechanism है जो कि हम बिना किसी अवेयरनेस के और अज्ञानता के कर देते हैं, जिसमें कि हमारा माइंड जो है एक नए एम को, एक नए ऑब्जेक्टिव को ढूंढता है एंड उसको, उस पे जो है हम अपनी इमोशंस या फीलिंग्स जो है उस पे पुटअप कर देते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि वो लेस डेंजरस है और हमें हार्म नहीं होगा, जैसे कि मैंने अभी एग्जाम्पल दिया। So displacement basically involve shifting of your true feelings from the original, जो कि एंजाइटी प्रोवोकिंग भी होता है। एंजाइटी प्रोवोकिंग मीन्स जब आपको कोई डांटता है तो आपको गुस्सा आता है, आप एंग्शियस होते हो, आप चाहते हो कि इससे रिलीफ पा ले, इससे निजात पा ले और परेशान रहते हैं। मगर हम ये चीज़ ऐसा करना चाहते हैं कि हमको हार्म ना हो और हमें कोई डेंजर ना लगे, कोई थ्रेटनिंग ना हो। जैसे कि अगर आप बॉस को वो अंकिता डांटती तो उसको डर था कि उसको प्रमोशन नहीं मिलेगी या कुछ और रिपरकशंस हो सकते हैं, बट क्योंकि हस्बैंड उससे इमोशनली अटैच है एंड वो उसको वापस से इतना कुछ नहीं करेगा, उसके रिपरकशंस कम हार्मफुल होंगे, तो वो डिस्प्लेसमेंट ऐसे करती है। जैसे कि एक और एग्जांपल ले सकते हैं कि हस्बैंड जो है वाइफ को डांटता है और वाइफ जो है अपना गुस्सा हस्बैंड पे नहीं उतार सकती तो वो अपने बच्चे पे उतारती है, एंड बच्चा जो है मम्मी पे नहीं उतार सकता तो वो अपने टॉय पे या टेडी पे उतारता है। तो this is another example of the displacement. Means जिस पे हमारा बस चल जाए या फिर जो हमको लेस हार्मफुल लगे या नॉन थ्रेटनिंग लगे उस पे हम अपनी फीलिंग्स को शिफ्ट कर देते हैं। That is called the displacement. And usually ये एग्रेशन और एंगर के साथ होता है। तो ये होता क्यों है, वाई दिस डिस्प्लेसमेंट अकर्स? ये इसीलिए होता है क्योंकि हमारा जो डिज़ायर्ड टारगेट है उसको हम सब्सटीट्यूट करना चाहते हैं। जैसे कि मैंने बताया defense mechanism एक ऐसा प्रोसेस है जिससे कि हम अपनी साइकी को बचाते हैं। एंड मैं defense mechanism को एक सुरक्षा कवच का नाम देती हूँ क्योंकि ये हमारी साइकी को बचाता है, हमारे जो कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं उसको रिजॉल्व करने में हेल्प करता है, वो जो डिस्कम्फर्ट हमें हो रहा होता है उससे हमें निजात दिलाता है। एंड ये जो है इंडिविजुअल परसेप्शन पे और बिलीफ पे डिपेंड करता है कि एक इंडिविजुअल उसके बारे में क्या सोचता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अंकिता ने गुस्सा आया, उसने अपने हस्बैंड पे डांटा, रादर कोई इस गुस्से को एक मोटिवेशन भी ले सकता है और उस पर ज़्यादा काम करने की कोशिश करता है, कर सकता है, जैसे जिससे कि बॉस खुश हो। तो जैसे मैंने बताया ये इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल पे डिपेंड करेगा कि कौन किस सिचुएशन को कैसे लेता है, कैसे लेता है सर्कमस्टांसेस को। And due to the lack of the skills, और कुछ लोगों में कुछ चीज़ों को, सर्कमस्टांसेस को हैंडल करने की क्षमता नहीं होती है, उनके पास स्किल्स नहीं होते, तो ऐसे लोग इस defense mechanism को ज़्यादा यूज़ करते हैं। ये कुछ ज़्यादा अच्छा defense mechanism तो नहीं है डिस्प्लेसमेंट का, और मैच्योर भी नहीं है, बट इसको आप कह सकते हैं जिन लोगों के पास ज़्यादा स्किल्स नहीं होते तो वो उन इसको हैंडल करने की इस तरीके से कोशिश करते हैं। तो नेक्स्ट is purpose. Purpose क्या है, कारण क्या है? जैसे कि मैंने बताया कि ये एक सुरक्षा कवच की तरह होता है जो कि हमें, हमें अननोन और जो ये जो फीलिंग्स हैं, एक बड़ी डिस्कम्फर्ट सी फीलिंग जो रहती है कॉन्फ्लिक्ट की, उससे हमें निजात दिलाता है। जो हमारी जो फीलिंग्स होती है उनको रिलीज़ करने में हेल्प करता है, उनको वेंटिलेट करने के लिए हेल्प करता है। जो इमोशंस हमारे पेंटअप होते हैं वो जो है वोल्केनो की तरह फट ना जाए, इसलिए उनको डायरेक्ट करते हैं एल्सवेयर, जिससे कि उनको कम हार्म हो और हमारी जो साइकी है वो सिक्योर रहे। तो मेन पर्पस उसका ये रहता है। तो ये गुड है कि बैड है? सी फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने बताया ये सुरक्षा कवच है, तो उसमें गुड और बैड का ज़्यादा परिणाम नहीं देख सकते, बट इन इसको हम शॉर्ट रन और लॉन्ग रन में देख सकते हैं। शॉर्ट रन और लॉन्ग रन में कैसे कि अगर ये शॉर्ट रन में यूज़ किया जाए तो गुड है, क्योंकि अगर आप नहीं संभाल पा रहे हो अपना गुस्सा या फिर कुछ अपने आप को हार्म कर दोगे या किसी को किल कर दोगे या बॉस को, तो उस टाइम पे एक छोटा सा डिस्प्लेसमेंट होना ठीक है।
मगर अगर ये लॉन्ग रन में होता जा रहा है कि वो रोज़ अंकिता आके अपने हस्बैंड को और उसके साथ लड़ाई करती है, अपना गुस्सा उस पर करती है, तो ये रिलेशनशिप्स में कॉम्प्लिकेशंस ला सकता है। इससे जो रिलेशंस ख़राब हो सकते हैं, जिससे कि उसकी साइकी टेम्पररी तो सेव हो जाएगी but in the longer run उसको डिस्टर्ब करेगी, क्योंकि रिलेशंस जो हैं साइकी को, साइकोलॉजी को, माइंड को फ्री रखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। So it is a reason that it is very important to channelize it in a healthy manner and with alternative solutions. तो इसको ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशंस के साथ अगर चैनलाइज किया जाए तो ये गुड हो सकती है, बट अगर लॉन्गर रन में इसको इस गलत तरीके से यूज़ करे जा रहा है, एग्रेशन डिस्प्लेसमेंट हुआ जा रहा है, तो ये बैड हो जाता है। तो इसमें क्या टू पॉसिबिलिटीज़ रहती है? इसमें दो पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है। एक कि क्लाइंट जो है, क्लाइंट या जो इंसान है उसको पता है कि वो डिस्प्लेस कर रहा है अपने इमोशन। जैसे मुझे पता है कि हाँ ये मेरे बॉस का गुस्सा है और मैं ये अपने हस्बैंड पे निकाल रही हूँ। और अगर ये अनअवेयर है, उसको नहीं पता है, तो उसको ये अवेयर कराने के लिए थेरेपीज़ होती हैं, जैसे कि सीबीटी होती है, कॉग्निटिव थेरेपीज़ होती हैं, न्यूरोलिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग होती है, जिससे कि क्लाइंट को हेल्प कर सकते हैं कि वो इन अपनी फीलिंग से अवेयर हो और इनको एक पॉजिटिव तरीके से इनको चैनलाइज कर पाए, ताकि उसके रिलेशनशिप इस चीज़ से ख़राब ना हो। और दूसरा तरीका है कि अगर क्लाइंट अवेयर है तो उसको डायरेक्ट करने में हेल्प किया जाए कि कैसे वो सब्स्टिट्यूट कर सकता है अपने इस defense mechanism को कि ये उसकी साइकी और रिलेशनशिप ख़राब ना हो। तो इसके लिए बहुत सारी थेरेपीज़ होती हैं जिससे कि ये रिलेशनशिप बच सकते हैं। So overall this was about the displacement, जो कि एक defense mechanism है जो आप में सब यूज़ करते हैं। होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी, और अगर आपको मेरी वीडियो समझ में आई है, अच्छी लगती है, इसको शेयर एंड सब्सक्राइब करिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि मैं और किन साइकोलॉजी टॉपिक्स पे आप मेरी वीडियो सुनना पसंद करेंगे। Thank you.